नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान के बीच वर्ल्ड कप का जो नेक्स्ट मैच खेला जाएगा उसके बारे में हम वीडियो के अंदर बात करेंगे, हर एक प्लेयर के बारे में डिस्कशन करेंगे। दोनों ही टीम का अगर कंपैरिजन करें तो पाकिस्तान अपने दो से तीन मैचेस पाकिस्तान हार चुका है और साउथ अफ्रीका केवल एक मैच आ रहा है। साउथ अफ्रीका थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। कौन सी पिच है, कैप्टन वाइस कैप्टन की क्या चॉइसेस नजर आ रही है, पाकिस्तान से कौन से प्लेयर्स आज कमबैक करते हुए नजर आएंगे, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। अगर आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहते हैं तो लास्ट स्मॉल लीग के साथ साथ हम ग्रैंड लीग के कुछ कॉम्बिनेशन भी देखने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर आपको लास्ट में जाके पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। डब्ल्यू बी बी एल भी मैं कवर कर रहा हूँ, पाकिस्तान और बांग्लादेश वुमेन भी मैं कवर कर रहा हूँ और साथ ही साथ वर्ल्ड कप के मैचेस भी आपको इसी चैनल पे देखने को मिल रहे हैं। तो सब्सक्राइब करके आप जुड़ सकते हो। बाकी जो भी मेरा दोस्त अभी तक हमसे टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुआ है तो आप टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी है इस तरीके का पिन लिंक, उस पर टैप करके सीधा टेलीग्राम पे आ जाओ। फाइनल टीम फाइनल अपडेट जो भी कुछ होगा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए सीधा मैच के बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट से शुरुआत करें। चेन्नई की पिच है और लास्ट मैच भी पाकिस्तान इसी पिच पे खेला हुआ है। अफगानिस्तान के सामने वो मैच था, स्पिनर्स ने काफ़ी बढ़िया उस मैच के अंदर किया हुआ था। नूर अहमद ने तीन विकेट निकाले थे, आपको याद होगा। बैटर्स फ्रेंडली सरफेस है, लेकिन अभी तक जितने भी मैच हुए ज़्यादा बड़ा स्कोर देखने को नहीं मिला। तीन सौ के नीचे हमें स्कोर देखने को मिल रहा है। ऑस्ट्रेलिया वाला मैच आपको याद होगा, पहला ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का मैच था, ऑस्ट्रेलिया दो सौ के आसपास ही बना पाया। लास्ट मैच भी आपने देखा पाकिस्तान ने काफ़ी कम स्कोर ही बनाया था। तो स्पिनर्स और पेसर्स दोनों के लिए सपोर्ट है, ऐसा नहीं है सिर्फ स्पिनर्स ही विकेट्स निकालेंगे, पेसर्स के लिए भी ठीक ठाक तरीके से मदद रहने वाली है। और लास्ट मैच में अगर आपने देखा हो तो पाकिस्तान के पेसर्स ने तो कुछ नहीं किया, बाकी आप सामने वाली टीम की अगर बात करें तो वहाँ के पेसर्स ने भी थोड़ा ठीक ठाक किया था। उमर जाई को एक विकेट मिला था, नवीन उल हक ने दो विकेट्स निकाले हुए थे। चलिए यहाँ पे बात करें 236 एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है। मेरे अकॉर्डिंग फिर से 280 से 300 जा सकती है जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है। साउथ अफ्रीका हालांकि साढ़े तीन सौ, तीन सौ, चार सौ रन तक बना के आ रही है, लेकिन आज के पिच पे उतना आसान नहीं होगा साउथ अफ्रीका के लिए भी। वो भी स्पिनर्स पर फंसते हैं, लेकिन पाकिस्तान की प्रॉब्लम क्या है कि भाई आपके पास क्वालिटी स्पिनर्स है ही नहीं। साउथ अफ्रीका भी स्पिनर्स पे स्ट्रगल जरूर करती है, लेकिन यार अब फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, सामने वाली टीम के पास कोई क्वालिटी स्पिनर नज़र नहीं आ रहा, तो साउथ अफ्रीका फिर भी 300 टच कर सकती है। पाकिस्तान 250 से टू एटी इस मैच के अंदर करते हुए नजर आएगी। लास्ट मैच आप देख लो, पाकिस्तान ने 282 बनाया और अफगानिस्तान ने बहुत कंफर्टेबली चेस किया है। उसके पहले न्यूजीलैंड ने 288 बनाए थे और यहाँ पे अफगानिस्तान चेस नहीं कर पाया। उसके पहले 245। तो पिछले तीनों मैचेस अगर आप देखोगे ना, न्यूजीलैंड एक अच्छी टीम थी, पाकिस्तान भी बढ़िया टीम थी, दोनों अच्छी टीम होने के बावजूद 280 290 के आसपास कर पाई हैं। तो साउथ अफ्रीका भी अगर फर्स्ट बैट कर रहा है, इनकी बैटिंग थोड़ी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो हम 20-30 रन और एक्स्ट्रा मान सकते हैं। तो साउथ अफ्रीका लगभग 300 आज के मैच में टच कर सकता है। चलिए शुरुआत करेंगे पाकिस्तान की पॉसिबल 11 के साथ। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और तीन मैचेस आप हार गए हैं और लास्ट मैच तो अफगानिस्तान से हार गए हैं। लगातार तीन मैचेस हार के आ रहे हैं, शुरुआत के दो जीते हुए थे, तो हो सकता है फोर्सफुली कोई चेंज कर दें। फिलहाल तो कोई चेंज मुझे नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि आपने बेस्ट जो आपके बेस्ट इलेवन थे उनको ही आप खिला रहे हैं, तो अब इसमें आप और ज़्यादा बेहतर क्या ही कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं अब्दुल्ला शफीक के साथ। 41 का इनका एवरेज है। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, रिसेंटली बहुत अच्छा किया हुआ है और ओवरऑल चारों मैचेस में इनकी परफॉर्मेंस आई है। थर्ड मैच आप देख सकते हो, इंडिया वाले मैच में भी 20 रन के आसपास इन्होंने किए हुए थे। तो आज के मैच में क्या करना चाहिए, इंडिया वाला मैच ये था जहाँ तक है, ये वाला इंडिया वाला मैच होगा, उस मैच में भी इन्होंने बढ़िया किया है। तो आज के मैच में टीम में मैं फ़िलहाल मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, लगातार आपकी परफॉर्मेंस भी आ रही है। तो आज के मैच में उसी पिच के ऊपर आज आपको बेहतर बॉलिंग को खेलना है। आज अफगानिस्तान की अगर हम बात करें, शुरुआत में उतने बेहतर बॉलर वहाँ पे नहीं थे, स्पिनर्स ने जरूर तंग किया है, लेकिन आज के मैच में शुरुआत में आपको क्वालिटी पेसर्स को खेलना पड़ेगा जिनका फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। रबाडा सामने होंगे, आपके सामने मार्को यानसेन होंगे जिनका फॉर्म लगातार आग लगा रहे हैं भाई, हर मैच में दो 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 विकेट पावर प्ले के अंदर ले जाते हैं। तो अब्दुल्ला शफीक फिलहाल मैं अपनी टीम में मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, अगर आपको डर लगता है तो अब्दुल्ला शफीक को रख लो, मेरे अकॉर्डिंग आज थोड़ा सा डाउन परफॉर्मेंस जरूर आएगा। नेक्स्ट बात करें इमाम उल हक, 48 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म इनका ठीक है, ज़्यादा खास नहीं है, दो मैचेस में ठीक किया है, दो मैचेस खराब रहे। आज के मैच में थोड़ा बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग में फिर भी मैं नहीं ट्राई कर रहा हूँ। मैं थोड़ा सा ज़्यादा भरोसेमंद प्लेयर पाकिस्तान से रखना चाह रहा हूँ, खासकर जो बॉलर्स हैं या जो ऑलराउंडर्स हैं वो आज के मैच में थोड़ा सा बढ़िया करके दे सकते हो। तो इमाम उल हक फिलहाल मेरी टीम में नहीं है, आप आपको रखना है तो आप रख सकते हो, डिफरेंट पिक रहेंगे। बाबर आजम 56 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं 250 आई है, लास्ट मैच में 74 बढ़िया खेल रहे थे सेम पिच के ऊपर। आज बाबर आजम से मैं फिर उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई आप टीम के कैप्टन हैं और लास्ट मैच में थोड़ा सा स्लो जरूर खेलें, हालांकि फिर भी भाई उस पिच पर रन्स बनाना ही काफ़ी टफ था फर्स्ट इनिंग के अंदर। तो आज के मैच में बाबर आजम से थोड़ी उम्मीद कर सकते हो, फिर से 50 के आसपास वाली पारी आ सकती है। वाइस कैप्टन की एक बढ़िया चॉइस नज़र आ रहे हैं अगर आप करना चाहें तो। रिजवान की बात करें 39 का एवरेज, लास्ट मैच में आपसे बोला था भाई फेल होने वाला टाइम आ चुका है, क्योंकि 3 से 4 मैचेस में बहुत बढ़िया किया था और लास्ट मैच में फाइनली जाके फेल हो गए। आज के मैच में क्या करना है, आज के मैच में चांसेस हैं थोड़ा बहुत डेफिनेटली कुछ करके देंगे, हर मैच में फेल नहीं होंगे। और पिछले कुछ मैचेस आप देखो लगातार रन बनाए थे, सिर्फ एक मैच खराब हुआ है। आज फिर से कम बैक करके देंगे। बाबर आजम या रिजवान किसी एक को आप अपनी टीम का वाइस कैप्टन रख सकते हो। नेक्स्ट बात करें सऊद शकील, फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है भाई, एवरेज स्कोर आपको करके दे रहे हैं तो एवरेज वाले बंदे से अच्छा आप एक्स्ट्रा बॉलर ले लो। नेक्स्ट बात करें इफ्तिकार अहमद, 24 मैचेस 13 विकेट इन्होंने निकाले हैं, 41 का एवरेज। रिसेंट फॉर्म आप देख लो, बॉलिंग उतनी बेहतर नहीं है, बॉलिंग से उतने विकेट मिल भी नहीं रहे। हालांकि आज स्पिनर्स को थोड़ा बहुत मदद होगी, अगर थोड़ा तरीके से बॉलिंग करते हैं तो शायद एक आध विकेट मिल जाए। बाकी बैटिंग अच्छी है यार, बैटिंग अच्छी है, लेकिन आप बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे रख करके रखे हो भाई। शादाब खान के भी नीचे इनको मौका मिलता है। लास्ट मैच में आप देखो शादाब खान ऊपर आ गए, इनको बैटिंग का नीचे मौका मिला। हमने ट्राई किया था, हमें इन्होंने बढ़िया विन करा, शादाब से ज़्यादा पॉइंट्स दिलाए थे। आज के मैच में फर्स्ट इनिंग में अगर पाकिस्तान बैटिंग कर रहा है तो ट्राई किया जा सकता है, अदरवाइज नहीं रखना है। शादाब खान की बात करें 68 मैचेस 85 विकेट और 26 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देख लो खराब है भैया, रिसेंटली कुछ नहीं किया है। लास्ट मैच में स्ट्रगल करते करते 40 रन इन्होंने बना दिए। आज के मैच में मुझे फिर से ज़्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि आज आपको क्वालिटी पेसर्स को खेलना है सामने वाली टीम के। और स्पिनर भी अगर हम बात करें, साउथ अफ्रीका के पास जो महाराज स्पिनर है वो बढ़िया है, महाराज अच्छी स्पिन बॉलिंग करते हैं। साथ ही साथ हो सकता है आज के मैच में मार्करम भी कुछ ओवर्स करते हुए नजर आए। तो शादाब खान ज़्यादा उम्मीद है मुझे नहीं है, अगर आपको सेफ जाना डर लगता है तो रख लो, मेरी टीम के अंदर नहीं है। उसामा मीर की बात करें, कुछ भी नहीं किया रिसेंटली, स्मॉल लीग में ट्राई करने लायक प्लेयर नहीं है। शाहीन शाह अफरीदी कमाल का ये प्लेयर है, लगातार विकेट्स हैं, लगातार विकेट्स निकालना है। और आज के मैच में अगर पाकिस्तान को वापसी करनी है ना तो शाहीन शाह की परफॉर्मेंस का आना बहुत ज़रूरी है। शाहीन शाह और वहाँ से बाबर आजम, तो दोनों के आज मुझे हाई चांसेस लग रहे हैं। शाहीन के भी डेफिनेटली दो से तीन विकेट आराम से हो सकते हैं, तो शाहीन शाह भी मेरी टीम के अंदर रहेंगे। नेक्स्ट बात करें हसन अली। हसन अली यार ठीक किया हसन अली ने, आप कम बैक कर रहे हो और उसके बाद आपने दो दो तीन तीन विकेट्स भी कई बार निकाले हुए शुरुआत के मैचेस में। पिछले दो तीन मैचेस खराब हैं, मैं थोड़ा सा ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ साउथ अफ्रीका पर, और साउथ अफ्रीका का फॉर्म भी बहुत अच्छा चल रहा है। सिर्फ बैटिंग ऑर्डर नहीं, बॉलिंग भी आप देखो तो मैं वहाँ से ज़्यादा प्लेयर्स को ट्राई कर रहा हूँ। हसन अली टीम में नहीं है। हारिस रऊफ की बात करें, थर्टी थ्री मैचेस, इकसठ विकेट। रिसेंटली आप देख लो कुछ मैचेस में धोखा मिला है, कुछ मैचेस में बढ़िया किया है। आज के मैच की बात करें, आज के मैच में यार हारिस रऊफ उतनी बेहतर चॉइस नहीं है। क्यों नहीं है आपको रीज़न बता देता हूँ। साउथ अफ्रीका पेसर्स को बहुत बढ़िया तरीके से खेलता है और वहाँ पे बड़े बड़े शॉट साउथ अफ्रीका लगा सकता है। बस प्लस पॉइंट क्या है कि हारिस रऊफ को ज़्यादातर अपने दस ओवर्स कंप्लीट करने को मिलते हैं और डेथ में बॉलिंग मिलती है। तो अगर फर्स्ट बॉल आ रही है तो हारिस रऊफ है, पीछे बॉलिंग आ रही है तो हारिस रऊफ को ड्रॉप किया जा सकता है। साउथ अफ्रीका बहुत बढ़िया तरीके से इनको खेलेगा। यहाँ पे बात करें किसी और को मौका मिल रहा है नहीं मिल रहा है, बात नहीं करेंगे, सीधा हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका की पॉसिबल इलेवन। इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ले लो। बेस्ट प्लेयर्स इनके खेल रहे हैं तो चांसेस नहीं बनते कि कोई भी चेंजेस हो। बबूमा लास्ट मैच में भी फिट हो गए थे लेकिन खेलने नहीं आए, रीजा हेंड्रिक्स को मौका दिया है। आज के मैच में टेम्बा बवुमा अगर वापसी कर रहे हैं तो बढ़िया चॉइस आज के मैच के अंदर होंगे। बाकी लगभग सेम प्लेयर्स इनके खेलने वाले हैं। चलिए यहाँ पे दोस्तों हम बात करें क्विंटन डिकॉक से शुरुआत करें, 46 का एवरेज है, एवरेज बहुत बेहतर है। और रिसेंटली आप देखो लास्ट मैच के अंदर हमने आपसे वीडियो में कहा था, मैंने आपसे वीडियो में क्लियरली बोला था पिछले दो मैचेस में बंदा फेल रहा है और बैटिंग सरफेस पर मैच है, तो आज जरूर क्विंटन डिकॉक चल के देंगे। और क्विंटन डिकॉक ने क्या किया भाई, क्विंटन डिकॉक ने 174 बना दिया, हमारी टीम के कैप्टन थे। आज के मैच में आज के मैच में यार वाइस कैप्टन कर सकते हो मेरे अकॉर्डिंग, तो ज़्यादा बड़ी परफॉर्मेंस नहीं आएगी, लेकिन पाकिस्तान की बॉलिंग बिल्कुल नहीं चल रही, बिल्कुल भी नहीं चल रही है। शाहीन शाह भी शुरुआत में उतने विकेट्स नहीं निकाल रहे हैं, हसन अली का भी उतना फॉर्म नहीं चल रहा है, तो हो सकता है फिर से डिसेंट स्कोर करके दे। और अगर हम ये बात करें कि भाई स्पिनर्स पे फंस सकते हैं, तो सामने वाली टीम के पास स्पिनर ही नहीं है, कोई ढंग का स्पिनर नहीं है, तो डिकॉक फिर से थोड़ा बहुत कुछ कर जाएंगे।
थोड़ा लो परफॉर्मेंस जरूर रहेगा, तो वाइस कैप्टन अगर आपको रखना है वाइस कैप्टन रख सकते हो। टेम्बा बवुमा आज के मैच में खेल रहे हैं, जरूर आपको डेफिनेटली कुछ करके देंगे। टेम्बा बवुमा अगर खेल रहे हैं तो आप अपनी टीम के अंदर मैनेज करो। बंदा लगातार फेल है लेकिन 50 के आसपास एवरेज है, अभी तक परफॉर्मेंस नहीं है, ये आ जा सकती है। नेक्स्ट बात करें रैसी वैन डर डसन, 54 का एवरेज, लास्ट मैच में स्पिनर्स पे फंस गए हैं। आज के मैच में क्या करना है, आज के मैच में कर सकते हो ट्राई, आज के मैच में टीम में रखो भाई, टीम में रखो। प्लेयर बहुत बढ़िया है, एवरेज भी आप देख लो, और लास्ट मैच खराब भी रहा है, स्पिनर्स पे फंसते हैं तो सामने वाली टीम के पास बेहतर स्पिनर्स नहीं है, तो रासी वैन डर डसन डेफिनेटली टीम में रहेंगे। एडन मार्करम की बात करें, 60 मैचेस 37 का एवरेज, लगातार आप देखो भाई लगातार रन्स किए हैं, सिर्फ एक मैच में फेल हुए हैं, फर्स्ट मैच में सेंचुरी भी लगाई हुई है। तो एडन मार्करम परफेक्ट प्लेयर है आज के मैच में। अगर जल्दी विकेट्स गिर रहे हैं, जहां तक इस, थोड़ा पाकिस्तान कमबैक करेगा तो शुरुआत के विकेट्स डेफिनेटली थोड़े जल्दी गिराएगा, तो मार्करम बड़ी पारी खेल के भी दे सकते हैं। पिछले कुछ मैचेस देखो सेट होके आउट हो गए, आज हो सकता है मार्करम थोड़ा और बेहतर करे, 70-80 से आसपास और शतक भी मार सकते हैं, तो मार्करम बेहतर चॉइस होंगे फर्स्ट बैट अगर आ रही है साउथ अफ्रीका की कैप्टन के लिए। बाकी टीम में ट्राई करो क्योंकि पाकिस्तान इतनी भी वीक नहीं है कि भाई विकेट्स ना गिरा पाए। लास्ट मैच में जरूर अफगानिस्तान ने पूरा तरीके से उनको मारा हुआ है। हाँ, हेनरिक क्लासन की बात करें, 43 का एवरेज, रीसेंट फॉर्म बहुत बेहतर, लगातार रन बना रहे हैं, लगातार जब थोड़ा सा ज़्यादा बैटिंग मिलती है तो शतक तक लगा देते हैं। तो आज के मैच में सारे लोग आंखें बंद करके ले रहे हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा फर्स्ट बैट आ रही है तो ही रखना, सेकंड बैट आ रही है ड्रॉप कर सकते हो। साउथ अफ्रीका जहां तक इतने विकेट्स नहीं खोएगा कि इनको ज़्यादा मौका मिला, मौका मिल सकता है क्योंकि साउथ अफ्रीका नीदरलैंड के सामने चेस करते हुए ढेर हो गया था, तो हो सकता है यहाँ पे भी थोड़ा बहुत मौका मिल जाए, लेकिन वैसी कंडीशन में हम एक्स्ट्रा बॉलर को रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। डेविड मिलर की बात करें, 42 का average, last match 34 not out हमारी टीम के अंदर थे। आज के मैच में नहीं कर पा रहे हैं ट्राई, बैटिंग ऑर्डर बंदे का बहुत नीचे, बंदे में कोई कमी नहीं है लेकिन बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है और साउथ अफ्रीका की बैटिंग एक तरफा चल रही है तो बैटिंग थोड़ी कम मिल रही है। मार्को यानसन की बात करें, बैटिंग से आज फिर से उम्मीद नहीं है, बैटिंग से मैं आपसे लगातार कहता हूँ थोड़ा कम बैटिंग इनको मिलती है। बाकी बॉलिंग आप देखो भाई, लगातार दो विकेट, लगातार दो विकेट, पांचों मैचेस के अंदर दो दो विकेट निकाले हैं। पावर प्ले के अंदर बहुत तगड़ी बॉलिंग हो रही है इनके पावर प्ले के अंदर, तो मार्को यानसन बिल्कुल टीम में रखो। वाइस कैप्टन सेफ जाना है, मार्को यानसन फिर से अच्छी चॉइस है। बैटिंग भी अगर आ जाती है ना कुछ ना कुछ डेफिनेटली करके देते हैं, और बॉलिंग बहुत कमाल की चल रही है, वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस है। केशव महाराज आज के मैच में टीम में ट्राई किया जा सकता है। लास्ट मैच में नूर अहमद ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है पाकिस्तान के प्लेयर्स को, राशिद ने भी परेशान किया लेकिन उनको विकेट नहीं मिला, और मुजीब ने ज़्यादा कुछ परेशान नहीं किया, नबी ने भी ठीक ठाक तरीके से परेशान किया था। तो ओवरऑल स्पिनर्स पे फिर भी पाकिस्तान थोड़ा बहुत स्ट्रगल किया था लास्ट मैच में, 3 विकेट नूर अहमद को मिले हुए थे। महाराज आज एकमात्र स्पिनर इनकी टीम के अंदर है, हो सकता है टीम थोड़ा सा शमशी के बारे में सोचे, लेकिन बाकी प्लेयर्स ने अच्छा किया तो आप किसकी जगह शमशी को लाओगे। शमशी आ रहे हैं वो भी बेहतर चॉइस होंगे पाकिस्तान के सामने। कोटसी की बात करें, लगातार विकेट्स ये बंदा भी निकाल रहा है, 3 विकेट 3 विकेट 1 विकेट 3 विकेट, टीम के अंदर रखो दोनों कंडीशन में। लास्ट मैच में मैंने ड्रॉप किया था और मिलर के साथ गए थे, मिलर ने बढ़िया किया था फर्स्ट इनिंग में, लेकिन ये थोड़े से ज़्यादा विकेट्स ले गए थे, तो रख सकते हो, फॉर्म अच्छा चल रहा है। रबाडा ऑब्वियस सी बात है टीम में रहेंगे। विलियम्स की बात करें, ग्रैंड लीग में ट्राई करो, स्मॉल लीग में उतनी बेहतर चॉइस नहीं है आज के मैच में अंदर क्योंकि एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है। वीज़ा हेनरिक्स अगर खेल रहे हैं तो इनको रखा जा सकता है और अगर बबूमा खेलना है तो बबूमा को आप रख सकते हो। चलिए स्मॉल लीग में captain vice captain Quinton de Kock, Marco Jansen दोनों में से आप रख सकते हो। डिफरेंट अगर आपको जाना है तो मार्क्रम, रिजवान और बाबर आजम, ये तीन डिफरेंट चॉइस हो रहे हैं आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की। मार्क्रम थोड़ा सा और बेहतर चॉइस तब होते हैं जब एटलीस्ट दो से तीन ओवर्स डालते हैं। आपके पास बढ़िया क्वालिटी, आप स्पिनर बॉलर हैं, बढ़िया बॉलिंग करते हैं, लेकिन आप बॉलिंग कर नहीं रहे हैं, करते तो कैप्टन की सबसे बेहतर चॉइस मार्क्रम हो रहे थे स्मॉल लीग के अंदर भी। जीएल में फिक्स प्लेयर्स की बात करें, क्विंटन डिकॉक के साथ मैक्सिमम टीम में जाओ, बंदे का फॉर्म अच्छा चल रहा है। रिजवान, बाबर आजम, रेसी वैन डर डसन, यहाँ से मार्क्रम, यानसन, अफरीदी और रवाडा, ये जो आठ प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं इनके साथ आप मैक्सिमम टीम में जाएं, एवरेज परफॉर्मेंस डेफिनेटली ये करके देंगे और हो सकता है इनमें से कोई कैप्टन बन जाए। बाकी डिफरेंट किसे ट्राई करना है, ये नाम मैंने आपको यहाँ पे लिख दिए हैं, कॉर्जी, केशव महाराज, हारिस रऊफ, इमाम उल हक और हेंड्रिक्स, ये डिफरेंट नाम है। हेंड्रिक्स अगर नहीं खेल रहे हैं तो बबूमा को आप ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में डिफरेंट करना है, केशव महाराज आज थोड़ी सी बढ़िया चॉइस बन रहा है। पिछले कुछ मैचेस में हमने केशव महाराज को बिल्कुल दूर दूर तक ट्राई नहीं किया है, आज अच्छी चॉइस है क्योंकि पाकिस्तान भी फर्स्ट रहा स्पिनर्स पे और इस पिच पे चेन्नई की पिच स्पिनर्स को ठीक ठाक तरीके से मदद भी है। कोटजी और इमाम उल हक, ये जो डिफरेंट प्लेयर्स हैं आप स्मॉल लीग में रख सकते हो। बाकी अब हमारे जीएल कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। पहली टीम की बात करेंगे, अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट कर रहा है और डोमिनेट कर रहा है, अगर साउथ अफ्रीका 300 रन भी बना देता है ना तो वो डोमिनेट ही होगा, क्योंकि भाई 300 भी नहीं बने इस पिच के ऊपर, इस वर्ल्ड कप की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम बात करें मार्क्रम, शुरुआत के विकेट अगर जल्दी गिर भी जाते हैं, जैसे बबूमा को मैंने फिर ट्राई नहीं किया, हेनरिक क्लासेन को रखा है, बबूमा आ रहा है तो फिर बबूमा को आप इनकी जगह रख सकते हो। मार्क्रम बैटिंग से थोड़ा बेहतर कर सकते हैं और वैन डर डसन वो ये भी बैटिंग से कमाल कर सकते हैं। आज वैन डर डसन से थोड़ी उम्मीद हो रही है क्योंकि पाकिस्तान के पास स्पिनर्स की सख्त कमी है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो बाकी प्लेयर्स आप चेक कर ही सकते हैं। फिर मैंने क्लासेन को भी रखा है फर्स्ट बैट के अंदर। अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है अफ्रीका और पाकिस्तान को जल्दी से ढेर कर दिया है तो फिर आप देख सकते हो रवाडा को मैंने कैप्टन कर दिया है और ऊपर से रिजवान को वाइस कैप्टन किया है जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है। अगर टीम स्ट्रगल भी कर रही है तो रिजवान फिर कुछ ना कुछ आज के मैच में करके देंगे और इफ्तिकार को भी मैंने फिर इस टीम में ट्राई कर लिया है। नेक्स्ट टीम की बात करें, अगर पाकिस्तान बैटिंग फर्स्ट करके कमाल की बैटिंग कर देता है, जैसा कि हम लास्ट मैच में उम्मीद तो कर रहे थे अफगानिस्तान के सामने, लेकिन विकेट्स गिरते चले गए और ज़्यादा बड़ा स्कोर वो नहीं बना पाए। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो बाबर को फिर कैप्टन किया है भरोसा करके और रिजवान को वाइस कैप्टन किया है। जीएल की ये टीम है, स्मॉल लीग में नहीं लगाना है। पाकिस्तान फर्स्ट बैट करके डोमिनेट कर रहा है। नेक्स्ट टीम की बात बात करें, पाकिस्तान फर्स्ट बॉलिंग करके डोमिनेट कर रहा है तो शाहीन को वाइस कैप्टन, ये दो बॉलर्स मैंने ले लिए हैं। और फिर यहाँ से आप देख सकते हो मार्क्रम और अब्दुल्ला शफीक भी मैंने अपनी टीम में रख लिया है। I hope आप समझ रहे हैं। बाकी अब हमारी स्मॉल लीग की टीम हम देख लेते हैं। उसके पहले अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है, कुछ अच्छा लग रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों अब हमारी स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं। उसके पहले जो भी मेरे दोस्त अभी तक हमसे टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुआ तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कॉमेंट सेक्शन में भी है। फाइनल जो टीम होगी वो आपको यहाँ पे मिलेगी और डब्ल्यू बी बी एल भी मैं कवर कर रहा हूँ, उसकी जो टीम होती है वो भी मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करता हूँ। ये देख देख सकते हो वर्ल्ड कप की टीम भी आपको दी हुई है और डब्ल्यू बी बी एल भी मैंने सुबह खेला हुआ था, उसकी टीम भी आपको यहाँ प्रोवाइड की थी।
तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी है। बाकी सीधा अब हम टीम पे फोकस करते हैं। उसके पहले मैं बता देता हूँ स्मॉल लीग किस ऐप में खेलना चाहिए। स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट कुबेरा के अंदर होता है। तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी है। ओपोनेंट जहाँ पे फंसेगा आज के मैच में हम वहीं पे विन करेंगे। तो कुबेरा पे अगर आप भी खेलना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और उससे डाउनलोड करोगे तो hundred rupees sign up bonus भी मिलेगा। ये फिलहाल टीम बना के रखिए, स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हो। टीम के बारे में डिस्कशन करेंगे dream11 के अंदर। ग्रैंड लीग में dream11 में खेलता हूँ और स्मॉल लीग कुबेरा ऐप के अंदर खेलता हूँ। dream11 में ग्रैंड लीग क्यों भाई, बड़ा कॉन्टेस्ट है तो बड़े कॉन्टेस्ट में आप ज़्यादा अमाउंट विन कर सकते हो, ठीक है। शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। मेरी टीम में क्विंटन डिकॉक रहेंगे और रिजवान रहेंगे, दोनों को दोनों कंडीशन में रख सकते हो। और रिजवान तो चेसिंग में भी आप रख सकते हो क्योंकि पाकिस्तान की बैटिंग उतनी कमाल की चल नहीं रही और अफ्रीका की बॉलिंग बहुत अच्छी हो रही है, तो रिजवान की तो दोनों कंडीशन में बैटिंग आ रही है। क्लासेन को रख सकते हो फर्स्ट बैट के अंदर। अगर फर्स्ट बैटिंग आ रही है किसकी, फर्स्ट बैटिंग साउथ अफ्रीका की आ रही है तो क्लासेन को रखना, नहीं आ रही है तो फिर ड्रॉप कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से बात करें, बाबर आजम टीम में, वानडेड हसन टीम में और अब्दुल्ला शफीक मेरी टीम के अंदर हैं। लगातार इन्होंने अच्छा किया तो थोड़ा सा मैं भरोसा दिखा रहा हूँ, बाकी मुझे दोनों से ज़्यादा उम्मीद नहीं है। इमाम उल हक से भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है, अब्दुल्ला शफीक से भी नहीं है, क्योंकि मार्को यानसन को शुरुआत में खेलना बहुत टफ हो रहा है, बहुत टफ हो रहा है। लगातार विकेट्स निकाले हुए पावर प्ले के अंदर दो दो विकेट्स। तो अगर बबूमा खेल रहे हैं तो फिर यहाँ से मेरी टीम में बबूमा रहेंगे, दोनों को ड्रॉप करके फिलहाल मैं अब्दुल्ला शफीक के साथ जा रहा हूँ क्योंकि रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर चल रहा है। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों बात करें तो मार्करम टीम में, यानसन टीम में, इसके अलावा शादाब, इफ्तिकार दो चॉइसेस और बन रही हैं। मैं दोनों के साथ नहीं जा रहा हूँ भाई, दोनों के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। क्यों नहीं जा रहा हूँ यार, उतनी बेहतर बॉलिंग नहीं है और आप प्रॉपर बैट्समैन भी नहीं है। इफ्तिकार अहमद फिर भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग करते हैं, तो फर्स्ट बैट अगर आ रही है तो इफ्तिकार अहमद को फिर भी रखा जा सकता है। शादाब मुझे फिर से उतनी बेहतर चॉइस नहीं लग रहा है। इससे अच्छा हम भाई प्रॉपर बॉलर रख लें जो पूरे दस ओवर्स डाले, एटलीस्ट एक दो विकेट्स निकाल के दे, या तो डेथ में उनको चांसेस मिलते हो। तो शादाब उतनी बेहतर चॉइस मुझे नहीं लग रहा, अगर आपको डर लगता है तो रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, रवाडा टीम में, शाहीन शाह अफरीदी टीम में, हारिस रऊफ टीम में और कोटजी टीम में, चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। कंडीशन बता देता हूँ, अगर फर्स्ट बॉलिंग नहीं आ रही है पाकिस्तान की तो हारिस रऊफ को ड्रॉप करके केशव महाराज को रख लेना। केशव महाराज आज के मैच में डिफरेंट पिक हो सकते हैं। पाकिस्तान स्पिनर्स पे लगातार फंस रहा है। ऑस्ट्रेलिया के सामने जैम्पा ने चार विकेट निकाले, लास्ट मैच में नूर अहमद ने चार विकेट निकाले, दोनों प्रॉपर स्पिनर थे और यहाँ पे केशव महाराज प्रॉपर स्पिनर हैं इनकी टीम के अंदर, तो केशव महाराज को बिल्कुल मैनेज कर सकते हो। चलिए फिलहाल मैंने केशव महाराज को रख लिया। अगर फर्स्ट बॉलिंग आ रही है पाकिस्तान की तो फिर हारिस रऊफ को हम रखेंगे। कैप्टन मैंने किया मार्करम को और वाइस कैप्टन मैं कर रहा हूँ डिकॉक को। डिकॉक को मैंने वाइस कैप्टन किया क्योंकि फॉर्म बहुत कमाल का चल रहा है, लेकिन कंडीशन बता देता हूँ, फर्स्ट बैट अगर आ रही है ना साउथ अफ्रीका की तो ही मार्करम रहेंगे, अदरवाइज फर्स्ट बॉलिंग आ रही है तो फिर मैं यानसन को कर सकता हूँ या बाबर भी एक ठीक चॉइस उस कंडीशन में बट बन जाएंगे अगर फर्स्ट बैट आ गई है पाकिस्तान की। फिलहाल मैंने डिकॉक को वाइस कैप्टन किया हुआ है और कैप्टन किया मार्करम को। अगर आपको डिफरेंट जाना है तो रिजवान भी वाइस कैप्टन की एक ठीक चॉइस आज के मैच में रहेंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके की दोस्तों हमारी टीम है। फाइनल जो टीम है वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, ग्रैंड लीग की टीम भी मैं आपको बता चुका हूँ। वीडियो अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है, कुछ पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आप ऑन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.